Hello friends, Pinky की दुनिया में आपका स्वागत है तो यह देखिए मैं आपको कहां ले करके आ गई हूँ बोलोगे कि पता दी क्या क्या दिखाती हैं हम लोगों को तो देखिए आज मैं आपको एक नए चीज दिखाने वाली हूँ आप लोगों ने देखी होगी, शायद किसी किसी इधर नहीं मिलते हैं नहीं देखिए किसी किसी ने, बट अगर नहीं देखिये तो मेरे साथ बने रहगा मेरे वीडियो में तो ये देखिए मैं आपको आज कस्टड एपल जिसको बोलते हैं शीता फल हमारे तर तो शीता फल ही बोलते हैं मगर अगर किसी को नई समझ में आता है तो कस्टड एपल इसको बोलते हैं इंग्रिश में तो ये देखिए कितने सारे मेरे पेड में लगे हुए हैं मेरे इधर और दर उझाला आ गया थाज उसलिए देखिए इधर से और मैं नीचे से इन पकड़े हुए हूँ तो उस टाली में बहुत शारे लगे हुए थे तो देखिए मैं देखाती हूँ कितने अच्छे से इतने प्यारे लग रहे थे न देखने में ऐसा लग रहा था तो देखिए मैं दिखाती है इसको पास से बहुत अच्छे दिख रहे हैं और जो पकने लायक हो जाते हैं वो दरार चलने लगती है उनमें से तो तोड़ लेते हैं तो मैंने सोचा कि एक दो मैं भी तोड़ करके लाती हूँ वैसे मैं तोड़ती नहीं हूँ बढ़ फिर भी मैंने सोचा कि आपको दिखाती हूँ जाही रही हूँ तो और यह मौसमी फल है मौसम में ही आता है और यह सर्दी के मौसम में ही आता है मतलब जैसे गर्मी बारिश और सरदी आने वानी होती हैं नो उसी मौसम में आता है तो देखिए ओपर तक बहुत बढ़े बढ़े इस वार लगे हुए थे तो देखिए बहुत सारे हैं कितने दिखा un-mै इसा नहीं हो सकता है क क्युकि एक ही पेड़गे मैं आपको दिखा रही थी मांकी बहुत सारे पेड़ लगे हुए हैं तो ये देखिए ऊपर तक लगे हुए हैं देखिए कितने सारे लगे हुए हैं बहुत सारे और मेरे वीडियो में मेरे साथ बने रहिएगा और इंज्वाइ करते रहिएगा तो देखिए अब मैं इनको तोड़ने की कोशिस कर रही ह तो मैं वही बोल रहे थी कि कैसे तोड़ूंगी तो ममी जी इधर बैठी हुई थी तो बोल रही है कि नीचे कर उसको फिर तोड़ना तो मैंने उसको नीचे किया लेकिन फिर भी तूट नहीं रहा था यह देखिए एक तूट भी गया है और देखिए मैं किस तरीके से खीच वल तोड़ करके यह देखिए कितने अच्छे हैं देखिए मैं आपको पास से दिखा रही हूं और देखिए आज मैंने दो चीता वल तोड़ लिया है और तोड़ के लेकि आ गई देखिए चार तोड़ तूटे हैं बस चारी तोड़ करके लेकि आई हूं और भी आपको द पुलते हैं हैं कर दो निमें तीन दिन इन के सेंजिन फूल घृएफ तो फिर दो तीन दिन भीजुन और क़ टान ö Collabor Eso एसी जगें हमको रखना है जैसे चावल घ्यरा हो गया उल्हा पिर जैसे कि कपड़ा ग्यार जहां पर रखगर मि वह मसलिब हाब साथ हवा लपेट के लोग इनको रखे देते हैं और तीन से चार दिन बाद जब हम देखते हैं तो मैं आपको दिखाती हूँ कि वह किस तरीके से पाका हुआ है तो देखिए जो हमें चार रखे हुए थे उन में से दो पक गए और दो अभी रखे हुए है तो देखिए किस तरीके से कितने अच्छे से दोन पक गए हैं यह देखिए और यह हमारे घर के लगे हुए हैं तो देखिए मैं आपको तोड़ करके दिखाती हूं इसको हमारे दर्शीता फल भी बोलते हैं तो यह देखिए कितने अच्छे तरीके से यह पका हुआ है देखिए हैं कितना अच्छा देख रहा है और अच्छे तरीके से पका हुआ है और खाने में एतना मेटा अधिकितना अच्छा दिख रहा है आक तरीके से यह बहुत मेखिए हैं निका तो बच्चे देखे बहुत सेतानी कर रहे हैं और आपको तोड़ करके बताती हूँ कि सेकेंब वाला पिरमारा कितने अच्छे से पका हुआ है जिससे तरीके बर लोगत अच्छी से पाहुआ है तो इसी तरीके चेक भाल नुपर में और रख यह रहीं होती हैं भातके पाहु हुआ है तो यह खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं तो आजाईएगा सीताफल खाईएगा हमारे साथ में बैठ करके और यह बोड़ी के लिए बहुत अच्छे होते हैं और बहुत सारे बिटमेंस और मिल्रस होते हैं तो हमारे दर दीवाली आ गई है बचे वगरा चिट ब्हुत अच्छा यं ना है जात करतां भी करें और यह लुगत अच्छे ना oli किता थे मिल्लब गों डेक्टि अम लोह व्लूरी करह सिटक्वेगे सो को का अगर मिठा है तो कि दिखी किस तरीके से भी चार्ट रही है और इस तरीके से बच्चे मज़े से खा रहे हैं अपना कश्टड आप पल को अज के लिए बस इतना ही हम लोग कश्टड अपल खा लेते आप लोग भी आ जाइएगा और बाइब बाइब कर लोटा प्रीची अपी का एर बाइ बाइ